अभी poco की तरफ से poco F4 launch किया गया है जस्ट, और इसके कुछ स्पेक्स और डिटेल में शेयर करना चाहता हूँ आप लोगों के साथ और थोड़ा सा अपना ओपिनियन। आपको वीडियो अच्छा लगे तो यार शेयर कर देना। और यहाँ पे सारे स्पेक्स आपको नज़र आ रहे हैं एक ही स्क्रीनशॉट में, जहाँ पे सबसे ज़्यादा मोस्ट पावरफुल 870 का प्रोसेसर है जो कि ज़्यादा हीट नहीं करता, काफ़ी बैलेंस है और बैटरी का भी काफ़ी अच्छा देता है। ये कहीं ना कहीं ट्रिपल एट और एट जेन वन से मुझे काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट लगता है और स्टिल मैं इसे यूज कर रहा हूँ दूसरे डिवाइस के अंदर, और भाई मुझे इससे प्यार है रियल में, सच बताऊँ तो। और ये तो भाई आपके जो यूआई है उसको काफ़ी ज़्यादा स्मूथ कर देगा, जो कि L P D D R five है और थ्री पॉइंट वन स्टोरेज है, जिसकी वजह से जो एक्सपीरियंस होगा, डेटा ट्रांसफ़र वगैरह होगा, सब कुछ काफ़ी अच्छा रहेगा। बाकी यहाँ पे काफ़ी स्लिम रखा गया है, जिसकी वजह से यहाँ पे बैटरी के अंदर थोड़ी सी कमी आ जाती है, जो कि four thousand five hundred M H की बैटरी यहाँ पे दी गई है इसके स्लिम बॉडी की वजह से। लिक्विड कूलिंग आपको पता होगा कि Xiaomi में उतना अच्छे तरीके से काम नहीं करता जितना कि बाकी Realme और बाकी अदर फ़ोन में काम करता है, तो इसे तो मैं इग्नोर करने वाला हूँ, ये मेरे किसी काम का नहीं है, होते हुए भी नहीं है, समझ लो एक तरीके से। यहाँ पे जो फाइव जी के बैंड दिए गए हैं ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे, तो भाई काफ़ी एक्स्ट्रा है, सही है। बाकी यहाँ पे बैटरी जो कि मैंने आपको बता ही दिया, और इसे चार्ज करने के लिए मिलता है 67 वाट का काफ़ी बेटर और फास्ट चार्जिंग सपोर्ट। लेकिन वहीं पे अगर ये Realme का होता ना तो मैं कहता यार वाओ, बट यहाँ पे जो ये Xiaomi का है जो कि poco का है, तो यहाँ पे जो 67 होने वाला है ना ये उतना अच्छा काम नहीं करने वाला, क्योंकि हर एक दो ओ टी अपडेट के बाद चार्जिंग स्लो होती रहती है, जैसा कि मैंने अपने टेक ऑफिस के वीडियोज में अक्सर आपको चार्जिंग टेस्ट में बता रखा है। तो इससे आपको कुछ खास फर्क नहीं पड़ने वाला। स्टार्टिंग में आपको दिखाई देगा कि फ़ोन आधे घंटे में चार्ज हो रहा है, बट बाद में पता चलेगा दो चार अपडेट के बाद कि फ़ोन चार्जिंग होने में करीब करीब एक घंटा और डेढ़ घंटा ले रहा है। तो इसे आप इग्नोर करके ही चलना, इसे माइंड में मत रखना और साथ ही साथ इसे माइंड में मत रखना। अनदर आता है ओ I S, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अगर आप भाई वीडियोग्राफी वगैरह ज़्यादा करते हो तो आपके लिए यहाँ पे कैमरा काफ़ी अच्छा होने वाला है, जो कि 64 मेगापिक्सल का होगा। लेकिन यहाँ पे क्लियर नहीं कहा गया कि ये सोनी का है या सैमसंग का है, और जब सैमसंग का होता है तो ये लोग बात नहीं करते कैमरा लेंस के बारे में, लेकिन सोनी का होता है तो भाई चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं कि हमने सोनी का यूज किया है, तो इसका मतलब है कि ये सैमसंग का ही होने वाला है। बाकी यहाँ पे आपको डॉल्बी विजन मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, और डॉल्बी का फुल्ली सपोर्ट है, चाहे वो वायरलेस हो या फिर आपका जैसे भी हो। अनदर यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा टच सैंपल मिलता है, जो कि 360 का होने वाला है, और यहाँ पे 120 का आपको यहाँ पे स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। और स्टीरियो स्पीकर यानी ऊपर और नीचे दोनों जगह स्पीकर मिलेंगे, जिसकी वजह से आपका जो स्पीकर क्वालिटी होगा वो काफ़ी अच्छा रहेगा, और भीड़ भाड़ वाले एरिया में भी आप कॉल क्वालिटी का मज़ा ले पाओगे, कोई भी आपको लो साउंड नहीं मिलेगा, जो कि ये काफ़ी सही है। और H D R ten plus का सपोर्ट मिलता है। साथ ही साथ मी you I thirteen है, बट यहाँ पे एक मुझे डाउट लग रहा है कि Mi U I thirteen plus Android twelve है या Mi U I thirteen plus Android eleven है। अगर इलेवन निकल के आया सामने तो भाई ये बहुत बुरी बात है, लेकिन अगर ट्वेल्व रहा जैसा कि हमारी उम्मीद है तो काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि ट्वेल्व है तो भाई अच्छा आपको अपडेट मिल जाएगा। लेकिन एक और चीज़ यहाँ पे क्लियरिफाई नहीं किया गया है poco की तरफ से कि इन्हें कितने साल तक अपडेट देंगे, यानी नॉर्मली आपको दो ही एंड्रॉयड अपडेट मिलेंगे और वही आपको तीन शायद आपको मी you आई के सिक्योरिटी पैचेज वाले अपडेट देखने को मिल जाएंगे। जबकि कुछ आजकल जो Xiaomi के डिवाइस लॉन्च हो रहे हैं उसमें थ्री इयर्स का एंड्रॉयड अपडेट है और फोर ईयर का सिक्योरिटी पैच वगैरह, वो अगर यहाँ पे भी ऐड हो जाता ना तो काफ़ी मज़ा आता। बट हाँ, जो कुछ भी है वो काफ़ी कमाल का कब बनता है जब इसकी प्राइसिंग आप सामने देखोगे तो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें तो मैंने आपको बता दिया जो कि थ्री सिक्सटी का यहाँ पे है और ट्रू कलर वगैरह है। और ग्राम यहाँ पे आप देख लो काफ़ी स्लिम होने की वजह से जो कि वन नाइन फाइव ग्राम का है। अनदर यहाँ पे आप देखो तो ये काफ़ी पावरफुल चीज़ मुझे लगी है जो कि टू ईयर का वारंटी दिया जा रहा है, एक ईयर का एक्सटेंडेड बाय डिफ़ॉल्ट, क्योंकि आजकल आपको पता ही है poco के कितने फ़ोन डेड हो रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा कंप्लेन आ रही है। और इससे रिलेटेड मैंने खुद कई सारे वीडियो बनाए हैं, आपको ट्विटर पे, टेलीग्राम पे, पता नहीं कहाँ कहाँ पे लोगों के भाई कमेंट मिलेंगे कि भाई poco का मेरा डेड हो गया, कैमरा डेड हुआ, वो ये सारी चीज़ें। लेकिन इसे भाई ठीक करने के लिए इन्होंने टू ईयर की वारंटी दी है जो कि मुझे काफ़ी सही लगा। लेकिन टू ईयर के बाद क्या होगा भाई वो तो आने वाले टाइम में ही हमें पता चल पाएगा, जो कि भाई एक अलग ही टेंशन है अगर आप poco के पुराने यूजर रह चुके हो तो। अदरवाइज आंख बंद करके भाई यूज करो क्योंकि ये काफ़ी अच्छा है। अनदर ये इनका सर्विस सेंटर है जो कि भाई आपको पता ही होगा कि आपके एरिया में है या नहीं। और poco लॉन्चर 4.0 जल्द ही इस फ़ोन के साथ हमें देखने को मिलेगा। और रियली में मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है और ये पूरा का पूरा कार्बन कॉपी है हमारे MIUI के सिस्टम लॉन्चर का। सारे फीचर्स एनिमेशंस वगैरह देखने को मिलते हैं, बस एक कमी है इस लॉन्चर के अंदर, वो है आइकन एनिमेशन। जी हाँ, ऐप्स ओपनिंग, क्लोजिंग, अनलॉकिंग का आपको एनिमेशन मिलता है, बट जैसे रेडमी के और Xiaomi के फ़ोन के अंदर आपको ऐप्स के अंदर आइकन एनिमेशन दिखाई देते हैं, वो दिखाई नहीं देंगे इस लॉन्चर के अंदर। लेकिन don't worry, आप थीम अप्लाई करके भी उसे एक्टिवेट कर सकते हो। तो ये चीज़ और ये चीज़, ये दोनों काफ़ी ज़्यादा कमाल का होने वाला है। अनदर आता है यहाँ पे स्पेक्स कंपैरिजन, तो इसे मैं इग्नोर करने वाला हूँ, चलो हटाओ भाई, ये कोई मतलब का नहीं है। लेकिन ये है जो कि आपके दिमाग हिला देगा, और अगर आप एक नया डिवाइस लेने की सोच रहे हो, प्लानिंग कर रहे हो ना, तो ये आपको ज़रूर अट्रैक्ट करने वाला है। क्योंकि स्टार्टिंग प्राइस जो है आगे चल के ये इसका हो जाएगा अट्ठाईस हज़ार और यहाँ पे तीस हज़ार और यहाँ पे चौंतीस हज़ार। लेकिन ये जो फर्स्ट सेल आएगा उसमें एस बी I card के ऊपर एक हज़ार का एक्स्ट्रा डिस्काउंट आएगा और बाकी ऑल कार्ड के ऊपर आपको करीब करीब तीन हज़ार के आसपास का ऑफ शायद देखने को मिलेगा, कुछ ऐसा ही है। यानी टोटल जो आपका फाइनल प्राइस आने वाला है वो चौबीस हज़ार के आसपास हो जाएगा। और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जो कि आठ एक सौ अट्ठाईस उसमें छब्बीस और जो बारह दो सौ छप्पन है वो है तीस। तो मैं तो भाई कंसीडर करूंगा अपने लिए अगर लॉन्ग लाइफ यूज करना है तो एट जी बी वाला, क्योंकि एट जी बी का रैम आज के टाइम में भाई काफ़ी सही रहेगा और सिक्स जी बी आज के टाइम में भाई फोर जी बी का जगह लेने वाला है कुछ ही टाइम में, और कहीं ना कहीं ये ले भी चुका है। तो आप अपने बजट के हिसाब से इसके साथ जा सकते हो या इसके साथ, बट मैं ये रिकमेंडेड नहीं करूंगा, लेकिन मर्जी आपकी होने वाली है। आपको ज़्यादा स्टोरेज चाहिए होता है तो भाई आप इसके साथ भी है जो जा सकते हो। और सेल जो स्टार्ट होगा वो 27 जून को होने वाला है फ्लिपकार्ट के ऊपर। अमेजन पे होता तो ज़्यादा बेटर होता, बट poco अक्सर है जो फ्लिपकार्ट के ऊपर ही अपना सेल लेके आता है, जो कि चलो ठीक ही है। साथ ही साथ यहाँ पे अगर आप बाई करते हो फर्स्ट सेल में तो आपको वन ईयर का हॉट स्टार का भाई सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा, जो सिम कार्ड डालोगे उसके अंदर वो एक्टिवेट होगा। और टू मंथ का आपको यूट्यूब का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन भी मिलेगा, तो यूट्यूब भी टू मंथ एड फ्री आप देख सकते हो। और ये जो कि भाई I don't think कि ये आपके पास नहीं होगा आज के टाइम में, होगा मुझे लगता है, क्योंकि ये जो प्लान है ना बहुत बार अलग अलग रिचार्ज या कुछ फ़ोन बाई करते हो उसके साथ भी मिल जाता है, जो कि यहाँ पे दिया गया है। तो आप बताना कि ये आपके पास ऑलरेडी है या फिर नहीं है। तो यही टोटल फाइनल रिजल्ट निकल के आता है। और मैं अगर अपनी ओपिनियन की बात करूँ ना तो भाई जो स्पेक्स निकल के आ रहे हैं ना, I love it, specially price की वजह से और टू ईयर की वारंटी वगैरह की वजह से, और जो प्रोसेसर है यार लाजवाब मुझे लगा है। बस यहाँ पे जो कलर मुझे उतने अच्छे नहीं लगे हैं, जो कि ग्रीन का है और ब्लैक का, जो यहाँ पे ये लोग लाइटनिंग वगैरह का इफेक्ट डालते हैं ना, मुझे पसंद नहीं आता। लेकिन क्या करें भाई, लास्ट में तो कवर ही लगाना है या पीछे स्टिकर लगा लेना है, तो वो सब कुछ तो ख़त्म हो जाएगा। बट हाँ, रियली में मुझे पसंद आया, और क्या आप इसे बाई करोगे कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि मैं स्टिल थिंकिंग है मेरा, यानी सोच चल रहा है इसके ऊपर कि करूँ या नहीं करूँ, क्योंकि बहुत कुछ मुझे मैनेज करना पड़ता है। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि मैं ये बाई कर लूँगा, और बाई करूँगा तो मेरे मेन channel टेक ऑफिस के ऊपर आपको इसका वीडियो मिलेगा। और इन फ्यूचर तो पता ही ना मैं किस टाइप के वीडियो देता हूँ, अगर आप रेगुलर यूजर हो तो। तो वो भी इसके लिए आने वाला है, क्योंकि 870 से कहीं ना कहीं मुझे भाई प्यार हो गया है, रियली में मुझे मज़ा आता है ये प्रोसेसर को यूज करते हुए। सो बस ये एक छोटा सा इन्फो था, आप अपना इन्फॉर्मेशन शेयर करो। और मैंने बस ऐसे ही टेम्प्रोरी में स्क्रीन रिकॉर्डिंग यूज कर लिया और फोटोज वगैरह क्लिक करके आपके सामने वीडियो ला के दे दिया है। लेकिन हाँ, इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो लाइक करके शेयर कर देना और वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है। Thanks for watching, bye bye.